हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे Pivot Table की और जानेंगे Pivot Table है क्या, उसको यूज़ कहाँ से करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने क्या कर रखा है, Pandas को इंपोर्ट कर रखा है, सीबॉर्न को इंपोर्ट कर रखा है, नमपाई को इंपोर्ट कर रखा है। और जैसे मैंने आपको कहा था सीबॉर्न में हमें कुछ डाटा सेट पहले से ही मिलते हैं, तो यहाँ पर मैंने टाइटैनिक डाटा सेट को लोड कर रखा है। फिर मैंने यहाँ पर हेड कमांड चलाई है जिसमें मुझे टॉप फाइव वैल्यू दिख रही हैं। तो यहाँ पर देखिए सर्वाइवर हैं, ठीक है, उनका सेक्स है मेल या फीमेल, एज है फिर, और फिर उनके सिबलिंग है नहीं, पेरेंट्स हैं या नहीं, ठीक है। फिर रेट बता रखा है, मैन था वुमेन था, ठीक है, एडल्ट मेल है या नहीं, ठीक है, और फिर टाउन है, अलाइव है या नहीं है, ठीक है, अलोन थे या नहीं थे, ये भी है इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पर मैं पहले Pivot Table को बताने से पहले इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है वो बताएंगे, और Pivot Table से कैसे ईजी होता है काम वो बताएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, इसको ग्रुप करना चाहता हूँ, तो लिखूंगा यहाँ पर group by, और ग्रुप करना चाहता हूँ मैं सेक्स के बेसिस पे, तो यहाँ पर सेक्स, ठीक है। और फिर मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर जो सर्वाइव्ड हैं उनकी वैल्यू मुझे मिल जाए, तो यहाँ पर लिखूंगा सर्वाइव्ड, ठीक है। उनकी वैल्यू कैसे मिलेगी, मैं देखना चाहता हूँ कि जो मैन वुमेन है, ठीक है, उनमें कितना परसेंटेज है, मतलब कितना मीन एवरेज कौन ज़्यादा मरा है, ठीक है। इसको मैंने रन किया तो यहाँ पर मुझे मेल फीमेल दो वैल्यू मिली, सेक्स और मेल की, और यहाँ पर सर्वाइव्ड जो हैं उनकी 0.7 है और मेल जो हैं वो 0.18 है। तो यहाँ पर देख रहे हैं फीमेल ज़्यादा सर्वाइव्ड की हुई है, मेल की डेथ हो चुकी ज़्यादातर की। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जो हमारा एम्बार्क टाउन है इस पर भी लगा के देखूंगा, सेक्स और एम्बार्क टाउन दोनों पे मैं ये देखना चाहता हूँ कि कौन कौन से टाउन से कितने सर्वाइवर हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसको मैं पेस्ट कर लेता हूँ, इस कमांड को कॉपी कर लिया मैंने और इसको यहाँ कर दूंगा पेस्ट। और अब देखिए मैं सेक्स की जगह सेक्स के साथ एक और वेरिएबल देखना चा-, देना चाहता हूँ, तो यहाँ पर दूंगा एम्बार्क टाउन, तो यहाँ पर एम्बार्क अंडरस्कोर टाउन, इसको अब इसको क्लोज कर लेंगे। इसको मैं करता हूँ यहाँ पर रन, तो यहाँ पर देखिए मुझे मेल फीमेल की दोनों की वैल्यू मिल रही है और यहाँ पर टाउन्स मेरे को बता रहा है ये, और सबके मीन बता रहा है, ठीक है। अब देखिए मैं इसी चीज़ को Pivot Table से करके दिखाऊंगा और कितना ईजिली हमारा काम हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैं यहाँ लिखता हूँ टी एफ डॉट, यहाँ लिखूंगा पिवट अंडरस्कोर टेबल, तो शिफ्ट डॉट टैब दबाया मैंने। तो यहाँ पर देखिए वैल्यूज़ आएंगी, बाय डिफ़ॉल्ट नल रहेंगी। उसके बाद इंडेक्स आएगी, इंडेक्स किस बेसिस पे देना चाहते हैं हम, ठीक है, इंडेक्स क्या होगा, फिर कॉलम्स आएगा। तो ये तीन चीज़ों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले वैल्यू, हमें किसकी वैल्यू चाहिए, हमें चाहिए सर्वाइव्ड की वैल्यू, तो यहाँ पर लिखेंगे सर्वाइव्ड, सर्वाइव्ड लिखा। सेकंड चीज़ मुझे चाहिए इंडेक्स, इंडेक्स क्या होगा, इंडेक्स हमारा सेक्स के बेसिस पे होगा, तो यहाँ पर सेक्स लिखा मैंने। उसके बाद थर्ड हमारा होगा कॉलम।
कॉलम क्या होगा, एम्बार्क टाउन, तो यहाँ पर एम्बार्क अंडरस्कोर टाउन, ठीक है। इसको मैंने रन किया तो यहाँ पर देखिए इसने मुझे वैल्यू दिखा दी, जो मुझे ऊपर वैल्यू मिली थी ग्रुप वाइज से वही मुझे Pivot Table से मिल गई। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर मैं इनके साथ aggregate functions भी लगा सकता हूँ, जैसे सम, मीन हो गया और स्टैंडर्ड डेविएशन हो गया। तो उसके लिए क्या करूँगा, यहाँ पर इसको कर लूँगा कॉपी, इसको कर देता हूँ यहाँ पेस्ट, ठीक है। और मुझे थर्ड पैरामीटर क्या देना पड़ेगा, यहाँ लगूंगा एग फंक, ठीक है। ये होगा आपका aggregate functions के लिए। और aggregate फंक्शन आपको मल्टीपल लगाने हैं तो यहाँ पर आपको स्क्वायर बेसिस का यूज़ करना पड़ेगा। फिर यहाँ पर लिखूंगा सम डबल कोटेशंस में, फिर से डबल कोटेशन यहाँ लिखूंगा मीन, फिर यहाँ पर डबल कोटेशन यहाँ लिखूंगा एस टी डी, ये होगा आपका स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए, ठीक है। इसको रन करता हूँ तो यहाँ पर देखिए सम भी मुझे मिल रहा है, मीन भी मुझे मिल रहा है और स्टैंडर्ड डेविएशन भी मुझे यहाँ पर मिल रहा है। और यहाँ पर मैंने इंडेक्स अभी एक ही दिया है, इंडेक्स में दो या तीन भी दे सकता हूँ। तो यहाँ पर से इसको कर लेता हूँ कॉपी, इसको यहाँ करूँगा पेस्ट, और यहाँ पर मैं सेक्स के साथ क्या करूँगा, एक और इंडेक्स दूंगा। तो यहाँ पर फिर से हमें स्क्वायर बेसिस का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। उस स्क्वायर बेसिस को क्लोज भी कर लेंगे, डबल कोटेशन यहाँ लिखूंगा क्लास, ठीक है, कि कौन सी क्लास का था, ठीक है, first class, second class, third class. तो यहाँ मेल और फीमेल मुझे मिल रही हैं और उनके सम की वैल्यू, मीन की वैल्यू और स्टैंडर्ड डेविएशन की वैल्यू भी मुझे यहाँ पर मिल रही है। तो यहाँ पर देखिए जो हमें डाटा मिल रहा था वो इस तरह से फॉर्म हो रहा था। अगर आपको इस तरह से नहीं चाहिए, ठीक है, ठीक है, आप इसकी पोजीशन चेंज करना चाहते हैं तो आप इजीली कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसको मैं कर लेता हूँ पेस्ट और यहाँ पर अनस्टैक कर लूँगा, ठीक है। और अनस्टैक इसमें नहीं लगाते हैं वरना बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा, इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और इसको यहाँ कर रहा हूँ पेस्ट। सबसे पहले ये डाटा देखते हैं, ये हमारे एम्बार्क का डाटा आ रखा है टाउन्स के साथ, और ये हमारा किस वजह से आ रखा है, मेल फीमेल इस ओरिएंटेशन में आ रखा है, पहले फीमेल है फिर मेल है, ठीक है। अगर मैं इसका ओरिएंटेशन चेंज करना चाहता हूँ तो ईजिली कर सकता हूँ। यहाँ पर इसको मैं पेस्ट करूँगा और यहाँ पर लिखूंगा अनस्टैक, ठीक है। इसको रन किया मैंने तो अब देखिए ये हॉरिजेंटली आ रहा है, पहले थोड़ा वर्टिकली आ रहा था इस केस में, तो अब ये हॉरिजेंटली आ रहा है। तो इस तरह से आप इसका ओरिएंटेशन भी चेंज कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you watching, good bye, take care.